Hello, good evening to all of you. आप सभी का स्वागत है Bhatner I A S में। हमारा ये पांचवा चैप्टर है Capital Market. कल हमने एक लेक्चर में करीब डेढ़ घंटे के लेक्चर में हमने मनी मार्केट कंप्लीट कर लिया था। ये भी चैप्टर थोड़ा सा बड़ा है क्योंकि इसमें से इंश्योरेंस सेक्टर, इसके साथ साथ हम इसमें से शेयर मार्केट और ये सारी चीज़ें देख लेंगे। ठीक है, तो चलो शुरुआत करते हैं Capital Market. देखो Bhatner I A S का ये हमारा ऐप है, आपको ये जो कंप्लीट वीडियो मिल जाएंगे, इसमें से कंप्लीट पी डी एफ मिल जाएंगी और टेस्ट मिल जाएंगे। ठीक है, और इसका जो प्राइस है वो सात सौ पचास है, बहुत रीजनेबल प्राइस है, तो आप सभी को ज्वाइन कर लेना है। ठीक है, साथ ही साथ बात करें ये आपको प्रीलिम्स के लिए तो मोर देन सफिशियंट है और ये मेंस के लिए भी इम्पॉर्टेंट है। सभी स्टेट सिविल सर्विस के लिए प्रीलिम्स और मेंस बोथ के लिए इम्पॉर्टेंट है। ठीक है, तो चलो हम देखना, हमें पढ़ना है यानी Capital Market. देखो भाई, मनी मार्केट आपने पढ़ा था, अब Capital Market आप देख लीजिए। यह लंबी अवधि के लिए पूंजी प्राप्त करने का एक प्रक्रिया है। मतलब Capital Market के अंतर्गत जो पार्टिसिपेंट्स के बीच लंबी अवधि का ऋण लिया दिया जाता है, दीर्घावधि का, लंबी अवधि का ऋण लिया दिया जाता है। लंबी अवधि से तात्पर्य क्या है? तीन सौ पैंसठ दिनों से अधिक का, तीन सौ पैंसठ दिनों से अधिक का। अब यदि मान लो यह पूंजी ऋण के तौर पे प्राप्त होती है, तब इसकी परिपक्वता की अवधि, अगर पैसा ऋण के तौर पे प्राप्त होता है तो इसका मैच्योरिटी पीरियड तीन सौ पैंसठ दिनों से ज्यादा का होगा। पूंजी बाजार में भी जो मनी मार्केट की तरह यानी मुद्रा बाजार की तरह पार्टिसिपेंट्स होते हैं, भागीदार होते हैं, जो कि पूंजी प्राप्त करते हैं और पूंजी प्रदान करते हैं। अगर उन्हें पैसे चाहिए होते हैं तो प्राप्त करते हैं अपने पार्टिसिपेंट से, और वो क्या करते हैं, पैसा लेंड भी करते हैं, पैसा प्रदान भी करते हैं। इसके कौन कौन से पार्टिसिपेंट्स हैं जरा इसे देखिए, इसमें मेंशन होना चाहिए। देखो है ना, एक मिनट हम ना इसे इरेज कर लेते हैं। ऑलरेडी जब मेंशन है तो फिर लिखने का ताल्लुक नहीं बनता है। ठीक है, तो Capital Market में आपने चीज़ों को देखा, ये लंबी अवधि का ऋण प्राप्त करना, इसके अंतर्गत लंबी अवधि का ऋण प्राप्त किया जाता है। लंबी अवधि का तात्पर्य तीन सौ पैंसठ दिनों का होता है। पूंजी बाजार में भी भागीदार होते हैं, जैसे कि पूंजी बाजार में सरकार की ओर से आर बी आई पार्टिसिपेंट्स होता है, और भारत में bank except to R R B, regional rural bank, इसका अपवाद है। ये जो आर आर बी इसका अपवाद है।
अपवाद हैं। बाकी सभी बैंक भी इसके पार्टिसिपेंट्स भागीदार होते हैं। तीसरा है अखिल भारतीय संस्थान, जो कि मैंने अखिल भारतीय संस्थान चार बताए थे, तो वो सभी अखिल भारतीय संस्थान भी इसके पार्टिसिपेंट्स होते हैं। अगला है उच्च श्रेणी के उद्यम, जो बड़ी बड़ी इकाइयां। उच्च श्रेणी का मतलब मैंने आपको मनी मार्केट के अंतर्गत बताया था कि उच्च श्रेणी के उद्यम किसे कहा जाएगा। और तीस चौथा पांचवा है सॉरी, ये आम निवेशक like me and also you, यानी आम निवेशक जैसे कि जो जनरल इन्वेस्टर्स हैं, आम निवेशक हम और आपकी तरह। तो ये सभी पार्टिसिपेंट्स हैं, ये सभी पार्टिसिपेंट्स हैं। इन भागीदारों में से जिस भागीदार को दीर्घकालीन व्यय को पूरा करने के लिए लंबी अवधि का ऋण की आवश्यकता होती है तो वह दूसरे भागीदारों से ऋण प्राप्त कर सकती है, वह दूसरे भागीदारों से ऋण प्राप्त कर सकती है। देखो भाई, पूंजी बाजार प्रणाली एक महत्वपूर्ण अंग है बाजार का। पूंजी बाजार एक व्यापक कॉन्सेप्ट है, व्यापक अवधारणा है। इसमें इसमें प्राथमिक बाजार, द्वितीयक बाजार और दीर्घकालीन के लिए ऋण देने वाली संस्थाएं जैसे डिबेंचर्स और बॉन्ड मार्केट जो है, तो उसमें निवेशक और अन्य सभी औद्योगिक क्षेत्र के लिए दीर्घकालीन पूंजी प्रदान करते हैं। साथ में पूंजी बाजार जो है एक दीर्घकालीन पूंजी का बाजार है, एक दीर्घकालीन पूंजी का बाजार है, जिसमें दोनों माध्यमों में जो शेयर इक्विटी होती है, अंश पत्र होते हैं और ऋण यानी डेट होते हैं, इसके माध्यम से पूंजी की आगाही करी जाती है। पूंजी बाजार का प्रमुख कार्य अगर हम बात करें तो ये उन क्षेत्रों से जहां बचत आधिक्य है, ज्यादा है, बचत को निकाल करके उन क्षेत्रों तक पहुंचाना है जहां बचत की मांग है। इस प्रकार पूंजी बाजार जो है, पूंजी बाजार को बचत की गतिशीलता प्रदान कर आर्थिक विकास में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है। पूंजी बाजार सुचारू ढंग से कार्य करने वाले चल निधि युक्त और लचीले वित्तीय बाजार मौद्रिक नीति अंतरण और भारत में जो विकास के वित्त पोषण वित्त पोषण में अपरिहार्य जोखिम जोखिमों के आवंटन और इसका अवशोषण में सहायता करती है। तो ये सभी पूंजी बाजार है। अब देखो यहाँ भी जो आर बी आई है, आर बी आई भी इसका पार्टिसिपेंट है, भागीदार है, आर बी आई भी इसका भागीदार है। तो यहाँ पर जो आर बी आई है तो ये औद्योगिक इकाइयों से और आम निवेशकों के साथ कोई डायरेक्ट लेन देन नहीं करती है, ये इनसे प्रत्यक्ष तौर से नहीं जुड़ी होती है, ठीक है, ना ही इससे और ना ही इससे। यहाँ आम निवेशक केवल पूंजी प्रदान करते हैं, यहाँ प्राप्त नहीं करते हैं। यहाँ आम निवेशक मात्र पूंजी अगर उनके पास है तो दे सकते हैं, बल्कि प्राप्त नहीं करते हैं।
पूंजी बाज़ार को पूरी तरीके से आर बी आई नियंत्रित नहीं करती है, जैसे कि आपको मैंने वहां पर बताया था, तो इसको भी है आर बी आई पूरी तरीके से नियंत्रित नहीं करती है। पूंजी बाज़ार में ऋण लेने देने की प्रक्रिया जो है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया अर्थात हमारी केंद्रीय बैंक कंट्रोल करती है, और शेयर और डिबेंचर यानी अंश पत्र और ऋण पत्र वाले हिस्से को SEBI, Security and Exchange Board of bond board of India, SEBI SEBI यानी इसको भारतीय प्रतिभूति विनियामक बोर्ड बोलते हैं, तो Security and Exchange Board of India, तो इसको सेबी कंट्रोल करता है शेयर और डिबेंचर को, यानी शेयर मार्केट को कौन करता है भाई? ये भारतीय प्रतिभूति और विनियामक बोर्ड कंट्रोल करता है। अब देखोगे पूंजी बाज़ार में पूंजी प्राप्त करने के लिए ठीक वैसे ही उपकरण होते हैं जैसे कि वहां पर आपने देखा था मनी मार्केट अर्थात मुद्रा बाजार में, और मुद्रा बाजार के अंतर्गत हमने उपकरणों को अलग अलग तरीके से पढ़ा था, समझा था, ठीक है। तो यहाँ भी वैसे ही उपकरण होते हैं। यहाँ देखो एक सरकारी प्रतिभूति बॉन्ड के तौर पे, और अब याद आ रहा होगा कि यहाँ बॉन्ड के तौर पे क्यों है और मनी मार्केट में बिल के तौर पर। मनी मार्केट में बिल के तौर पे क्यों? क्योंकि भाई जो सरकारी प्रतिभूतियों के ये प्रकार हैं, बिल और बॉन्ड। तो बॉन्ड मान लो सरकार तभी ये जारी करके आर बी आई को देती है जब उसको लंबी अवधि का ऋण प्राप्त करना होता है, अर्थात तीन सौ पैंसठ दिनों से अधिक का। तो यहाँ ये जो मार्केट है, ये Capital Market, ये लॉन्ग टर्म्स का ऋण प्रोवाइड करवाती है। तो यहाँ लंबी अवधि के लिए बॉन्ड होगा, ना कि बिल होगा। और जैसे कि मनी मार्केट के लिए ये बिल होता है, मनी मार्केट के लिए बिल, क्योंकि इसके ये तीन सौ पैंसठ दिनों से कम का ऋण यहाँ पे मिलता है, ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा। दूसरा है औद्योगिक प्रतिभूतियां शेयर और डिबेंचर के तौर पे। जो है औद्योगिक प्रतिभूतियां, ये तो सरकारी प्रतिभूतियां हो गई, ये अलग अलग होता है, और ये औद्योगिक प्रतिभूतियां, तो सरकारी प्रतिभूतियां बिल और बॉन्ड मैंने बताया ही, तो यहाँ सरकारी प्रतिभूतियां बॉन्ड के तौर पे और औद्योगिक प्रतिभूतियां शेयर और डिबेंचर के तौर पे, शेयर और डिबेंचर के तौर पे। देखो आगे इसे थोड़ा सा डिटेल से समझने का प्रयास करो। सरकारी प्रतिभूतियां बॉन्ड के तौर पे या government security in the form of bond, in the form of bond. यदि सरकार को अपने लंबी अवधि व्यय पूरा करने के उद्देश्य से लंबी अवधि के ऋण की जरूरत होती है, तब आर बी आई बैंकों और वित्तीय संस्थानों को बॉन्ड के तौर पे सरकारी प्रतिभूतियां बेचती है। भाई जो सरकार है, मान लो सरकार को रोड बनाना है, सरकार को डैम बनाना है, सरकार को ब्रिज बनाना है, तो वह लंबी अवधि का ऋण प्राप्त करती है। और सरकार के लिए बैंकों का काम कौन करता है भाई? आर बी आई। तो आर बी आई के पास जाएगी और इसको बॉन्ड जारी करेगी। क्यों? लंबी अवधि का पैसा चाहिए। तब आर बी आई बैंक्स के पास जा सकती है और दूसरे जो अदर फाइनेंशियल ग्रुप्स के पास या इंस्टीट्यूशन के पास, ग्रुप्स के पास या इंस्टीट्यूशन के पास आती है और इन बॉन्ड को बेच करके यह यहाँ से ऋण प्राप्त करती है और ये बैंकों से और यहाँ से, और ये जो पैसा है यहाँ चला जाता है। ठीक है, इसकी जो बॉन्ड होता है इसकी परिपक्वता की अवधि तीन सौ पैंसठ दिनों से ज्यादा की होती है, हो सकती है। और इन प्रतिभूतियों को गिल्ट एज सिक्योरिटी भी कहते हैं। ये जो हैं इन प्रतिभूतियों को अभी मैं बताता हूँ गिल्ट एजेड सिक्योरिटी क्यों कहते हैं। तो गिल्ट गिल्ट एजेड सिक्योरिटी भी कहते हैं। ठीक है, इन्हें गिल्ट एजेड सिक्योरिटी क्यों कहते हैं? इस जो गिल्ट एजेड सिक्योरिटी इसलिए कहा गया क्योंकि ब्रिटिश काल में जब हम आज़ाद नहीं हुए थे तो प्रतिभूतियां जो होती थी उनके चारों ओर जो प्रतिभूतियां जारी करी जाती थी उनके चारों ओर सुनहरे रंग का किनारा होता था, गोल्डन कलर का क्या होता था भाई, सुनहरा किनारा होता था। ठीक है, तो इस वजह से इसको गिल्ट एजेड सिक्योरिटी भी कहते हैं। यह प्रतिभूतियां भी सामान्य प्रारूप में जारी होती हैं और बैंकों और वित्तीय संस्थानों को इनकी जो खरीदारी पर ब्याज अदा करती हैं। अब मान लो कि बैंकों ने इनको पैसा दे दिया और बॉन्ड अपने पास रख लिया, जब बैंक बॉन्ड वापस करेंगे तो यहाँ इनको ब्याज प्राप्त होगा, यहाँ इसको ब्याज प्राप्त होगा। इसके आगे देखो, अब देखो यह प्रतिभूतियां भी सामान्य प्रारूप में जारी होती हैं, तो यहाँ इनको ब्याज भी प्राप्त होता है। यहाँ देखो यह प्रतिभूतियां जीरो कूपन बांड के तौर पे भी जारी होती हैं। जीरो कूपन का मतलब देखो अर्थशास्त्र में जो कूपन का मतलब होता है इंटरेस्ट, तो जीरो कूपन बांड का मतलब है कि शून्य ब्याज। ऐसी प्रतिभूतियों पर खरीदार को आर बी आई ब्याज अदा नहीं करती, इन्हें मुद्रित मूल्य से एट अ डिस्काउंट यानी छूट पर बेचा जाता है और इनके परिपक्व होने की स्थिति में बैंक वित्तीय संस्थानों से जो मुद्रित मूल्य के बराबर जो है इनको धनराशि दे देते हैं और अपना बॉन्ड ले लेते हैं। तो ये डिपेंड्स ऑन, इसमें से डिपेंड करता है कि आपको ब्याज मिलेगा, ये आर बी आई मतलब ये सरकार बोलेगी आर बी आई से तो ब्याज भी मिल सकता है, और ये एट अ डिस्काउंट या जीरो कूपन बॉन्ड पे जारू जारी हो सकते हैं। जीरो कूपन बॉन्ड का मतलब अगर हम बात करें, Zero coupon bond. देखो भैया जीरो कूपन बॉन्ड मैंने बताया, जीरो मतलब शून्य, कूपन मतलब इंटरेस्ट होता है, तो शून्य इंटरेस्ट पे तो भाई क्या फायदा होगा? आपको सोचना चाहिए कि अगर यहाँ भी तो कारोबार ही है जो इनके पार्टिसिपेंट्स हैं, तो अगर कोई वित्तीय दूसरे वित्तीय संस्थान को पैसा जीरो कूपन बॉन्ड मतलब पैसा दे रहा है तो ब्याज तो बनता है। अब यहाँ ब्याज तो नहीं मिलेगा, तो ये छूट पे जारी करेंगे। फॉर एग्जाम्पल ऐसे समझो, ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है, गई आर बी आई के पास और इसने कहा मुझे ऋण चाहिए। आर बी आई ने कहा कोई बात नहीं है, आपको ऋण चाहिए तो बताओ कैसा चाहिए। इसने कहा मुझे लॉन्ग टर्म का ऋण चाहिए और मैं इसमें इंटरेस्ट नहीं दूंगा, जीरो कूपन बॉन्ड दूंगा। तो बोले कोई बात नहीं है। तो आर बी आई कहेगी कि एक काम करो, तो कितना ऋण चाहिए, तो इसमें ना आप लिख के दे दो। तो मान लो आर बी आई सरकार ने कहा कि हमको दस हजार का दस हजार रुपया मार्केट से चाहिए, तो ये जो दस हजार रुपया है ये बैंकों के पास गई आर बी आई और कहेगी कि भैया जो भी लेने वाला हो बॉन्ड, जीरो कूपन बॉन्ड, हाथ खड़ा करे। हाथ नहीं खड़ा करना होता, बस उदाहरण के तौर पे समझो, हाथ खड़ा करे। तो ये बोलेंगे कि हमें नहीं चाहिए, हमें नहीं चाहिए, हमें नहीं चाहिए। लेकिन कोई तो आएगा तो बोलेगा कि ठीक है हमें दे दो। तो ये बोलेगा हमारा क्या फायदा, तो बोलेंगे कि इसमें देखो दस हजार रुपया लिखा है ना, अब फॉर एग्जाम्पल मान लो कि दो साल के लिए है, ऐसे समझो दो साल के लिए, तो बोलेगा कि देखो आप हमें दस हजार नहीं मात्र आठ हजार ही दे दो, लेकिन जब हम दो साल बाद लौटाएंगे तो आपको दस हजार वापस करेंगे। तो ये जो दो हजार है, दो हजार क्या है, यही छूट है। तो ये छूट पे भी बेचे जा सकते हैं। तो ये भी आपने देखा, जैसे कि कल मैंने मनी मार्केट के अंतर्गत एट अ डिस्काउंट बोलते हैं इसको, ठीक है। देखो जब सरकार का राजकोषीय घाटा बढ़ता है, ये हम फिस्कल सिस्टम में डिटेल में पढ़ेंगे कि राजकोषीय घाटा क्या होता है, लेकिन थोड़ा सा रेफरेंस दे देता हूं। देखो सरकार की जितनी रिसीट है और जो सरकार का जितना भी एक्सपेंडिचर है, अगर रिसीट कम हो, रिसीट बोलते हैं, रिसिप्ट नहीं बोलते, ध्यान रखिएगा। तो अगर रिसीट कम हो, खर्चा ज्यादा हो, तो जो बीच का डिफरेंस है तो वह राजकोषीय घाटा है, वह राजकोषीय घाटा है। तो अगर मान लो सरकार का राजकोषीय घाटा बढ़ता है, तब ज्यादा से ज्यादा बॉन्ड बेचकर लंबी अवधि के लिए ऋण की प्राप्ति की जाती है और ऐसे में बॉन्ड की आपूर्ति भी बढ़ती है, बॉन्ड की जो है आपूर्ति बढ़ती है, तो इसका मूल्य नीचे आता है, इसका मूल्य नीचे आता है। अगर बॉन्ड की सप्लाई अधिक हो जाएगी तो ऑब्वियसली इसका मूल्य नीचे आएगा। इस पर दिए जाने वाले छूट पर बढ़ोतरी हो जाएगी। क्यों? क्योंकि ऑब्वियस है, मान लो वही मैंने बताया, ऐसे समझो तो पैसा तो सरकार को चाहिए, ठीक है, लंबी अवधि के लिए आर बी आई के पास गई और आर बी आई बैंक के पास गई, ए के पास, बोली कि बॉन्ड ले लो, तो जबरदस्ती तो है नहीं, इसके पास पैसा नहीं, बोले कि नहीं ठीक मुझे नहीं चाहिए। बी के पास गई, बोली मुझे नहीं चाहिए। सी के पास गई, मुझे नहीं चाहिए। और सप्लाई तो मतलब बराबर हो रही है, मान लो आर बी आई सप्लाई कर रही है, तो क्या होगा, ये जो बॉन्ड का मूल्य है वो गिर जाएगा। पहले दो हज़ार यहाँ छूट मान लो मिल रही थी, तो अब यहाँ चार हज़ार छूट मिल सकती है। यहाँ चार हज़ार क्यों? क्योंकि सप्लाई अधिक है और डिमांड कम है, तो इसका मूल्य नीचे गिर जाएगा। ऑब्वियस है कि इसमें जो ज्यादा छूट में मतलब बढ़ोतरी हो जाएगी। इससे बैंकों और वित्तीय संस्थानों को बॉन्ड में किए गए निवेश पर ज्यादा लाभ होता है। और कहा जा सकता है कि जैसे जैसे बॉन्ड का मूल्य गिरता है, बॉन्ड से होने वाला जो लाभ है उसमें बढ़ोतरी होती है। ऑब्वियसली अगर मान लो कि बॉन्ड का मूल्य लगातार गिर रहा है, अब ये लिखा तो इसमें दस हजार है, लेकिन अब बैंक कह रहे हैं कि वो सॉरी आर बी आई कह रही है बैंकों से कि एक काम करो छह हजार में खरीद लो, तो जैसे जैसे इसका मूल्य गिरेगा, सप्लाई अधिक बढ़ेगी तो मूल्य गिरेगा, डाउन होगा, तो इसमें जो छूट दर है, क्योंकि मूल्य देखो छह हजार हो गया, तो छूट क्या है वो बढ़ जाता है। तो लाभ जो है बॉन्ड से होने वाला लाभ जो अदर इंस्टीट्यूशन है उनको मिलता है। तो सरकारी प्रतिभूतियां बॉन्ड के तौर पे आपने यहाँ देखा। दूसरा देखो भाई, मैं नोट्स सारा कर दूंगा, परेशान नहीं होना, ठीक है। औद्योगिक प्रतिभूतियां शेयर और ऋण पत्र के तौर पे, यानी industrial security in the form of share and debenture, ऋण पत्र को ही डिबेंचर कहते हैं, ठीक है। तो इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी, ठीक है, इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी मतलब औद्योगिक प्रतिभूति in the form of share and secure share and debenture. तो यदि एक औद्योगिक इकाई या बैंक या वित्तीय संस्थान को अपनी लंबी अवधि के खर्चों खर्चे को पूरा करने के उद्देश्य से अगर पैसा चाहिए तो दीर्घकालीन पूंजी चाहिए, तो वह दीर्घकालीन पूंजी प्राप्त करना चाहेगा। तब ऐसे में शेयर और ऋण पत्र के तौर पे औद्योगिक प्रतिभूतियां जो हैं वो जारी होती है। किसके तौर पे भाई? शेयर के तौर पे और डिबेंचर के तौर पे। फॉर एग्जाम्पल कि एक कंपनी है, इसको अपनी लंबी अवधि का पैसा चाहिए, मान लो कि टू इयर्स का पैसा चाहिए, तो ये क्या करेगा कि यह जो पैसा मार्केट से प्राप्त करेगा वो शेयर और डिबेंचर के तौर पे, शेयर और डिबेंचर के तौर पे।
डिबेंचर के तौर पे पैसा प्राप्त करेगी। अब देखो भाई, यदि एक औद्योगिक इकाई लंबी अवधि का ऋण प्राप्त करना चाहे, अगर कोई औद्योगिक इकाई है, इंडस्ट्रियल यूनिट है और लंबी अवधि का ऋण प्राप्त करना चाहे, तब ऐसी स्थिति में वह ऋण पत्र डिबेंचर, अगर लंबी अवधि का, तो डिबेंचर जारी करके निवेशकों को बेच सकता है। मान लो कि इसने डिबेंचर जारी किया और जो भी है इसके पार्टिसिपेंट्स निवेशक उनको बेच सकती है। इसके माध्यम से ऋण के तौर पे उसको पैसा प्राप्त हो जाएगा, पूंजी प्राप्त कर सकता है। और ऋण पत्र में निवेश करने वाले निवेशक को ऋण पत्र धारक डिबेंचर होल्डर कहते हैं और इन्हें कंपनी ब्याज अदा करती है। तो डिबेंचर जो है ना, इसमें कंपनी आपको ब्याज देगी। क्या करेगी भाई? ब्याज अदा करती है। ऋण पत्र के परिपक्व होने के बाद मूलधन भी वापस करती है और इससे जो डिफरेंट, मान लो कंपनी लंबी अवधि के लिए पूंजी प्राप्त करना चाहे तो इसके उद्देश्य से अपने शेयर धारक मतलब शेयर जारी कर सकती है, जो इच्छुक निवेशक हैं उनको बेच सकती है। तो शेयर और डिबेंचर के माध्यम से कंपनी लॉन्ग टर्म का, अगर मान लो उसका खर्चा है लॉन्ग टर्म का, तो इसको जारी करके पैसा प्राप्त कर सकती है, इसको जारी करके पैसा प्राप्त कर सकती है। अब भाई शेयर एक कंपनी के हिस्से होते हैं, ध्यान से सुनिएगा। शेयर किसी भी चीज का, लोग बोलते हैं ना कि मुझे फला कंपनी में कुछ शेयर दे दो, आपका उस कंपनी में मालिकाना अधिकार हो गया जितने प्रतिशत आपने उस कंपनी के शेयर खरीदे हैं। अगर मान लो लोग बोलते हैं ना कि आप मुझे अपने कारोबार में शेयर दे दो, शेयर का मतलब मालिकाना अधिकार दे दो, मालिकाना हक दे दो। तो जो ये शेयर होते हैं, ये शेयर कंपनी के हिस्से होते हैं। शेयरों में निवेश करने वाले निवेशक को शेयर होल्डर कहते हैं। ये किसे कहते हैं? शेयर होल्डर कहते हैं। कंपनी के लाभ का एक लाभांश, एक लाभ का लाभांश यानी एक जो है लाभ का अंश के तौर पे उसको दिया जाता है। जिस अनुपात में वे कंपनी का शेयर उसके पास है, उसी अनुपात में वे उस कंपनी का मालिकाना अधिकार भी प्राप्त कर लेता है। तो जरा यहाँ पे समझो कि भैया जो डिबेंचर है, आप निवेश कर रहे हो, परिपक्वता की अवधि के बाद आपको ये इसकी कंप्लीट राशि और इंटरेस्ट मिलेगा। बल्कि जो शेयर है, शेयर आपने किसी कंपनी में पैसे लगाए तो आपको कंपनी का मालिकाना अधिकार मिल गया, यहाँ पे ब्याज नहीं मिलेगी भैया। तो यहाँ पे प्रॉफिट और लॉस आप ही का होगा। प्रॉफिट बनाएगी कंपनी तो आपको लाभांश देगी, अगर आप कंपनी लॉस बनाती है तो फिर आपका भी लॉस होगा, आपका भी पैसा डूबेगा। लेकिन डिबेंचर एक ऋण पत्र है, ये कंपनी प्रॉफिट बनाए।
या लॉस बनाए, निवेशक को उससे कोई लेना देना नहीं है। निवेशक सिंपल है कि वो क्या करेगा भाई कि अगर कंपनी प्रॉफिट या लॉस बनाती है तो उससे निवेशक का मतलब नहीं है, उसे सिंपल सा जो भी डिसाइड हुआ है उसको इंटरेस्ट चाहिए, उसको ब्याज चाहिए। अब भारत में शेयर बाजार को जो है ना सेबी कंट्रोल करता है, Security Exchange and Board of India, भारतीय प्रतिभूति विनियामक बोर्ड। एक कंपनी सेबी से बिना अनुमति के अपने शेयर जारी कर, मतलब अपने जो शेयर हैं वो जारी कर शेयर बाजार में पूंजी प्राप्त नहीं कर सकती है। अगर कोई कंपनी है उसको पैसे चाहिए तो उसको हर हाल में अगर पैसे उठाने हैं अर्थव्यवस्था से तो सेबी शेयर बाजार का हेड है, माई बाप है, ये विनियामक है, तो इससे हाथ जोड़ेगी और बोलेगी कि हमें कुछ पैसे चाहिए तो हमें इजाजत दीजिए साहब। तो सेबी इसे इजाजत देगी तभी पॉसिबल है, अन्यथा यह शेयर मार्केट से शेयर बेच करके पैसा नहीं उठा सकती है। सेबी शेयर बाजार में किसी भी प्रकार की धोखाधड़ी को रोकने का प्रयास करती है और सेबी की जो स्थापना है नाइनटीन नाइनटी एट्टी एट उन्नीस सौ अट्ठासी उन्नीस सौ अट्ठासी में हुई, परंतु अधिनियम उन्नीस सौ बानवे में पारित हुआ। आर बी आई सॉरी सेबी अधिनियम, जो सेबी अधिनियम नाइनटीन नाइंटी टू में पारित हुआ और इस अधिनियम के पारित होने के उपरांत सेबी एक वैधानिक निकाय बन गई। Security Exchange Board of India एक वैधानिक निकाय बन गई। इसका हेडक्वार्टर मुंबई में स्थित है और वर्तमान में जो इसका आ, मतलब जो नेतृत्व है, जो इसको लीड कर रहे हैं वो अजय त्यागी साहब हैं। कौन है? अजय त्यागी साहब हैं। तो मैंने आपको सेबी के भी बारे में इसका जितना भी जरूरत था कि हिस्टोरिकल बैकग्राउंड बताया कि कब कैसे स्टेब्लिश हुई और ये बॉडी कैसी है और इसको लीड कौन कर रहे हैं, और ये अगर किसी भी जैसे औद्योगिक प्रतिभूतियों के अंतर्गत सो शेयर और डिबेंचर्स हैं तो इनमें क्या डिफरेंस है और इसमें से ये कैसे एक दूसरे से अलग है। अब आता है स्टॉक एक्सचेंज। एक मिनट, आधा हिंदी आधा इंग्लिश हो जाएगा ना, दोनों लिख दूंगा। स्टॉक एक्सचेंज, देखो स्टॉक एक्सचेंज जानने से पहले मैं आपको कुछ चीज़ें और यहाँ पे बताना चाहता हूँ। यानी जो पहले आप सिक्योरिटी मार्केट के बारे में थोड़ा सा देख लो कि भाई थोड़ा सा और जो पिछला हमने ये देखा सिक्योरिटी जो मार्केट है इसके बारे में।
देखो भाई, प्रतिभूति बाजार जो है पूंजी बाजार का ही अंग है, ये तो मैंने आप इससे समझ भी गए क्योंकि ये उपकरण के तौर पे इसका उपयोग किया जाता है। और यह वित्तीय बाजार जहां से शेयर, प्रतिभूति, बॉन्ड, डिबेंचर, म्यूचुअल फंड, इन सभी की यानी इत्यादि के माध्यम से दीर्घकालीन पूंजी की व्यवस्था करी जाती है। अब प्रतिभूति, इसी को प्रतिभूति बाजार कहा जाता है। आप साधारण शब्दों में ऐसा कह लो कि किसी भी अर्थव्यवस्था में प्रतिभूति बाजार एक ऐसा वित्तीय बाजार है जहां मांग और आपूर्ति के आधार पे, जो मांग और आपूर्ति है तो जन सामान्य के बीच प्रतिभूतियों की खरीद और बिक्री संबंधी लेन देन होता है। भारत के प्रतिभूति और स्टॉक जो बाजार है इसको औपचारिक तौर से संगठित करने के प्रयासों के बाद आज भी नो आज भी जो है भारतीय शेयर बाजार विश्व के सर्वाधिक उन्नतशील प्रमुख बाजारों में से रहा है। प्रतिभूति बाजार एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर शेयरों की खरीद बिक्री की जाती है और निवेशकों के मध्य जो है शेयरों का क्रय विक्रय होता है। इस प्रकार कंपनियां अपने विस्तार और संचालन और आवश्यक पूंजी सुगमता एकत्र करती हैं और यह पूंजी बाजार के दूसरे भाग के तौर पे होता है। तो हम पूंजी बाजार को प्राथमिक और द्वितीयक बाजार में बांटेंगे बांटेंगे लेकिन इससे पहले आप थोड़ा सा स्टॉक एक्सचेंज पे आप चलते हैं। देखो भाई, स्टॉक एक्सचेंज जरा, जब एक कंपनी अपने शेयर निवेश, जो शेयर इच्छुक हैं तो शेयर इच्छुक निवेशकों को बेचती है, तब इसके बाद यदि वह निवेशक उन शेयरों को किसी अन्य प्लेटफॉर्म को बेचना चाहे, किसी दूसरे को बेच, बेचना चाहे, तो इसके लिए एक प्लेटफॉर्म की आवश्यकता होती है। और इसी प्लेटफॉर्म जो है, ये प्लेटफॉर्म इसी को स्टॉक एक्सचेंज कहते हैं। इच्छुक निवेशकों के बीच यह संपर्क स्थापित कहला करता है और यही स्टॉक एक्सचेंज कहलाता है। ऐसे समझो जरा, देखो जैसे ए है, एक कंपनी है, एक कंपनी शेयर बेच दिया किसको, वाई को, वाई इंडिविजुअल है। अब वाई को अचानक पैसे की जरूरत हुई तो वाई किसे ढूंढेगा शेयर बेचने के लिए? अगर वाई चाहता है शेयर बेच के अपना पैसा निकाल लूं तो कोई तो होना चाहिए। तो ये जो स्टॉक एक्सचेंज है ये एक प्लेटफॉर्म है, प्लेटफॉर्म है। आप इसी प्लेटफॉर्म का प्रयोग करते हुए आपने ए से शेयर खरीदा इस वाई ने, और वाई को अगर पैसे की जरूरत है तो ये जेड को, एक्स को या किसी और को बेच सकता है।
तो ये प्लेटफॉर्म क्या करता है कि इनको एक सुविधा यानी एक संपर्क स्थापित करता है। जो शेयर खरीदार हैं इनके मध्य एक संपर्क स्थापित करता है। इसी को स्टॉक एक्सचेंज कहते हैं। स्टॉक एक्सचेंज जो है इस पर एक इच्छुक निवेशक किसी अन्य निवेशक से शेयर खरीद भी सकता है और किसी अन्य निवेशक अपने शेयर जो है अपने निवेशकों को दूसरे निवेशकों को बेच भी सकता है। विश्व की जो सबसे बड़ी स्टॉक एक्सचेंज है ये न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज। यहाँ पे देखो, विश्व की जो सबसे बड़ी स्टॉक एक्सचेंज है ये न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज है। विश्व की पहली स्टॉक पहली जो दुनिया की सबसे पहली स्टॉक एक्सचेंज थी वो एम्स्टर्डम स्टॉक एक्सचेंज रही है। इसकी स्थापना हॉलैंड में, इसकी नहीं एम्स्टर्डम तो हॉलैंड में सोलह सौ दो में करी गई थी और वर्ष दो हज़ार में इसका जो विलय है वो ब्रसेल्स स्टॉक एक्सचेंज पे Brussels stock exchange and Paris stock exchange के साथ कर दिया गया था। अब इसका नाम परिवर्तित करके यूरोनेक्स्ट एम्स्टर्डम कर दिया गया है, यूरोनेक्स्ट एम्स्टर्डम कर दिया गया है। भारत में दो सबसे प्रमुख स्टॉक एक्सचेंज है, आपने सुना होगा N S E national stock exchange, यहाँ पे देखिए जैसे ये तो N S E national stock exchange, ठीक है, और दूसरा बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज बी एस ई। तो एन एस ई और बी एस ई ये दो प्रमुख हैं, ये दो प्रमुख हैं, इससे भी अतिरिक्त हैं। अब भारत की एक नवीनतम जो स्टॉक एक्सचेंज है वो इंडिया I N x है, ये इसकी स्थापना दो हज़ार सत्रह में की गई और यह भारत की पहली अंतरराष्ट्रीय स्टॉक एक्सचेंज है। यह इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विस सेंटर यानी I F S C और G I F T city Gujarat में स्थित है, गुजरात में अवस्थित है। तो आपने इस चीज को भी देखा, ओके। अब थोड़ा सा एन एस ई और बी एस ई की भी बारे में देख लो कि एन एस ई क्या होता है और बी एस ई क्या होता है। देखो भाई, एन एस ई की स्थापना नाइनटीन नाइंटी टू में, उन्नीस सौ बानवे में इसकी स्थापना नाइनटीन नाइंटी टू में की गई थी और एक स्टॉक एक्सचेंज के तौर पे इसने कार्य करना प्रारंभ किया नाइनटीन नाइंटी फोर में, इस एक स्टॉक एक्सचेंज के तौर पे। यह मुंबई में स्थित है और यह भारत की पूर्णतः कंप्यूटरीकृत स्टॉक एक्सचेंज है, कंप्लीटली कंप्यूटराइज्ड स्टॉक एक्सचेंज है। प्रतिदिन कुल बेचे और खरीदे गए शेयरों की संख्या के आधार पे और उनके मूल्य के आधार पे यह भारत की सबसे बड़ी स्टॉक एक्सचेंज। इसके किसके? ये प्रतिदिन खरीदे और बेचे गए शेयरों के आधार पे और उनके मूल्यों के आधार पे भारत की सबसे बड़ी स्टॉक एक्सचेंज, ठीक है।
परंतु इसमें से कुल सूचीबद्ध कंपनियों की संख्या के आधार पे कंपनियां लिस्टेड होती हैं। अगर कंपनियों को अपना शेयर बेचना है किसी भी स्टॉक एक्सचेंज में, क्योंकि ये एक प्लेटफॉर्म है, यहीं से वो पैसा उठा सकती है, इस प्लेटफॉर्म का प्रयोग करते हुए, तो लिस्टेड कंपनियों के आधार पे यह भारत की दूसरी सबसे बड़ी स्टॉक एक्सचेंज है। एन एस ई के कई सूचकांकों में से निफ्टी फिफ्टी सबसे इंपॉर्टेंट है। निफ्टी फिफ्टी सबसे इंपॉर्टेंट है। मैं निफ्टी फिफ्टी का कॉन्सेप्ट और मैं आपको जो है ना सेंसेक्स थर्टी का कॉन्सेप्ट पढ़ाऊंगा। ये निफ्टी फिफ्टी क्या होता है आप न्यूज़पेपर में देखते होंगे लेकिन आपको समझ नहीं आता है, आप टेलीविजन में देखते होंगे, आप रेडियो में सुनते होंगे कि आज निफ्टी फल इतने अंक चढ़ के इतने पे बंद हुआ, इसका मतलब क्या है ये मैं समझाऊंगा। तो पहले आपने एन एस ई को देखा कि भाई जो एन एस ई है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज, ये आ, ये पूरी तरीके से कंप्यूटराइज्ड स्टॉक एक्सचेंज है। नाइनटीन नाइंटी टू में इसकी स्थापना होती है और ये काम करना दो साल बाद शुरू करती है। इसके प्रमुख सूचकांकों में निफ्टी फिफ्टी है और कुल लिस्टेड कंपनियों के अकॉर्डिंग ये भारत की दूसरी सबसे बड़ी स्टॉक एक्सचेंज और ये खरीदे और बेचे गए शेयरों और उनकी मूल्य के आधार पर यह भारत की सबसे बड़ी पहली स्टॉक। ठीक है, अब बी एस ई की स्थापना थोड़ा सा देख लो। ये देखो बी एस ई, बी एस ई है ना, बी एस ई की स्थापना अठारह सौ पचहत्तर में की गई थी, काफी पुरानी। देखो जरा, यह एशिया की प्राचीनतम स्टॉक एक्सचेंज है। कुल बेचे और खरीदे गए शेयर की संख्या और उनके मूल्य के आधार पर यह भारत की दूसरी सबसे बड़ी स्टॉक एक्सचेंज, भारत की दूसरी सबसे बड़ी स्टॉक एक्सचेंज है। जबकि कुल सूचीबद्ध कंपनियों की संख्या के आधार पे भारत की सबसे बड़ी स्टॉक एक्सचेंज है। लिस्टेड कंपनियों के आधार पे, मतलब इसमें सबसे ज्यादा कंपनियां लिस्टेड है, तो भारत की सबसे बड़ी स्टॉक एक्सचेंज है। जबकि इसमें से आप देखोगे इसका सबसे प्रमुख सूचकांक है सेंसेक्स। क्या? सेंसेक्स। ठीक है, चलो जरा आप सेंसेक्स देखा। अब निफ्टी फिफ्टी और सेंसेक्स को जरा इसे समझो कि ये है क्या। देखो भाई, यह दोनों संवेदी सूचकांक है। ये दोनों क्या है? संवेदी सूचकांक। यह दोनों संवेदी सूचकांक है। अब संवेदी सूचकांक का मतलब कि ये कुछ ऐसे इन इंडेक्स हैं, ये ऐसे कुछ सूचक हैं जो उसकी कुछ ना कुछ ग्रोथ या किसी चीज को ये क्या करेंगे, ये प्रदर्शित करने का प्रयास करेंगे। निफ्टी फिफ्टी है ये, फिफ्टी नाइन नहीं है, ओके।
निफ्टी फिफ्टी एन एस ई, बहुत सारा एन एस ई, तो एन एस ई के सभी सूचकांकों में से सबसे प्रमुख सूचकांक है। सेंसेक्स जो है वो बी एस ई के सभी सूचकांकों में से सबसे प्रमुख सूचकांक है। सेंसेक्स बी एस ई का और निफ्टी है, ये जो निफ्टी फिफ्टी है ये एन एस ई का। ठीक है। सूचकांक मापक इकाई होते हैं जो कि शेयर बाजार की गति की दिशा का एक अनुमानित रेखा रूप चित्रण प्रस्तुत करते हैं, रूप चित्रण प्रस्तुत करते हैं। निफ्टी फिफ्टी में वर्तमान में पचास कंपनियों के शेयर हैं जो कि अलग अलग क्षेत्रों में सर्वश्रेष्ठ कंपनियां हैं। तो निफ्टी फिफ्टी इन्हीं पचास कंपनियों के शेयरों के मूल्य में होने वाले औसत परिवर्तन को दर्शाती है। यदि निफ्टी फिफ्टी ऊपर की ओर जाए, राइज करे, तो यह कहा जाएगा कि शेयर बाजार राइज कर रहा है। यदि निफ्टी फिफ्टी नीचे की ओर आए तो कहा जाएगा शेयर बाजार नीचे जा रहा है, गिर रहा है। वहीं दूसरी तरफ जो सेंसेक्स आपने देखा, ये जो सेंसेक्स है ये बी एस ई का सबसे प्रमुख सूचकांक है और सूचीबद्ध सभी कंपनियों में जो सेंसेक्स में जितनी भी कंपनियां मान लो बी एस ई में लिस्टेड हैं, तो तीस कंपनियों का जो है जो सबसे सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन कर रही हैं, सर्वश्रेष्ठ कंपनियों को शामिल किया जाता है और यह सेंसेक्स इन्हीं तीस कंपनियों के शेयरों के मूल्य के औसत उतार चढ़ाव को दर्शाता है, औसत परिवर्तन को मापता है। शेयर बाजार की गति की दिशा का एक अनुमानित ये भी रूपरेखा प्रस्तुत करता है। सेंसेक्स में भी वही तीस कंपनियां हैं जो कि निफ्टी फिफ्टी में। नहीं समझ आया ना, कोई बात नहीं, इसे एक बार थोड़ा सा और समझने का प्रयास करिए आप। वही निफ्टी फिफ्टी देखो, ये N S E national stock exchange, ये इसका संवेदी सूचकांक है। निफ्टी फिफ्टी क्या है भैया? ये संवेदी सूचकांक है। संवेदी मतलब ये सूचकांक है, कुछ ना कुछ दर्शाएगा, सूचकांक है। कौन? निफ्टी फिफ्टी। अब देखो भाई, एन एस ई में बहुत सारी कंपनियां लिस्टेड हैं, हजारों कंपनियां लिस्टेड हैं। क्यों? क्योंकि कंपनियां अगर मान लो शेयर मार्केट में लिस्टेड हैं, ऐसे समझो, तो यहीं से वो पैसा अगर उन्हें चाहिए कंपनियों को, तो यहीं से पैसा शेयर मार्केट में, जब तक वो स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड नहीं होंगी तो पैसा नहीं उठा सकती हैं। अभी मैं आपको I P O वगैरह के बारे में बताऊंगा, परेशान नहीं होना है, लेकिन सामान्यतया सुनो कि अगर किसी को शेयर मार्केट से पैसा चाहिए तो उसको कोई ना कोई ऐसे यानी कोई ना कोई स्टॉक एक्सचेंज से जुड़ना पड़ेगा, तभी वह अपने शेयरों को बेच करके इस प्लेटफॉर्म से पैसा उठा सकती हैं। तो भाई इसमें से ये समझो कि पाँच हजार कंपनियां हैं, लेकिन इनमें से जो टॉप पचास कंपनी है, टॉप फिफ्टी कंपनी, टॉप फिफ्टी कंपनी, तो टॉप फिफ्टी कंपनी में क्या होता है कि यही इसके सूचकांक का प्रमुख संवेदी सूचकांक बनते हैं। अब इन्हीं के प्रदर्शन को औसत जो परिवर्तन होता है इनके प्रदर्शन में, ऐसे समझो, मैं एक मतलब ये जो स्मॉल स्केल पे इसका उदाहरण बताता हूँ। समझो कि पचास की जगह पाँच है, है पचास, लेकिन मैं समझाने के लिए ए है, बी है, सी है, डी है और एफ है, ई होना चाहिए पहले ना। मान लो कि सभी को हमने दस दस अंक दिया है, ये कंपनी ना ऐसे समझो, देखो शेयर तो रोज गिर, गिरता बढ़ता है, इसकी वैल्यू रोज ये डिमांड डिमांड और सप्लाई पे ही मैटर करता है। तो ऐसे समझो कि ये जो ए है, ए मान लो कि दस पॉइंट में पहले ये दस था कल के दिन, और ये कितना आठ बचा, ऐसे समझो आठ बचा। ये कल के दिन बीस था और ये पच्चीस हो गया। जो सी है ये आठ था और ये दस हो गया। डी है दस था और ये एक रह गया, और ई जो है ये पंद्रह था और ये दो रह गया, पंद्रह था दो रह गया। तो जरा समझो कि ऐसे कहा जाएगा कि दस दस बीस तीस दस चालीस और चालीस दस पैंतालीस पैंतालीस पचास और पचास और अट्ठावन अट्ठावन। अब ऐसे समझो कि कल मान लो कहा गया कि भाई जो है एन एस ई ना अट्ठावन अंक के साथ आ, मतलब अट्ठावन अंक के साथ बंद हुआ। दूसरे दिन आया और इन्हीं का जो ये है, मान लो इसका जो प्रदर्शन एक कंपनी थी उस दिन दूसरे दिन ठीक नहीं रहा, तो ये दस अंक से नीचे आठ अंक पे रह गई। ये जो है बी, इसका प्रदर्शन और अच्छा रहा तो ये पच्चीस पे हो गई। सी जो है आठ से दस हो गई, और जो डी है दस से एक, और ई जो पंद्रह से दो। तो पच्चीस पच्चीस दस पैंतीस और पैंतीस तीन कितना अड़तीस, और अड़तीस और आठ लगभग छियालीस, लगभग क्या छियालीस। तो जरा देखो कि क्या कहा जाएगा कि भाई इस दिन हम मान लो कि ये संडे की बात है और ये मंडे की बात है, तो कहा जाएगा कि भाई जो निफ्टी है वो कितने अंक के साथ, यानी बारह बारह अंक को की गिरावट के साथ छियालीस मतलब छियालीस अंक पे बंद हुआ। मतलब क्या हुआ, ओवरऑल देखो इनका जो परफॉर्मेंस है उसमें होने वाले परिवर्तन एवरेज को निकाल के और ये दर्शाया गया।
तो ये टॉप कंपनियां जो होती हैं उन्हीं का ये उतार चढ़ाव जो होता है उन्हीं का मेजरमेंट किया जाता है। जो पाँच सौ, हजार, दस हजार कंपनियां लिस्टेड हैं उनका नहीं किया जाता, उनका नहीं किया जाता, बल्कि जो टॉप कंपनियां हैं तो उन्हीं टॉप पचास कंपनियों का जो उतार चढ़ाव को इसमें दर्शाया जाता है। इसी वजह से यहाँ पे ये पचास यूज किया गया है, इसी वजह से ये पचास यूज किया गया है। अब ऐसे समझो जरा, इसके आगे देखो, अब ये मंडे की बात है, ये संडे की बात थी, चलो ट्यूसडे में आते हैं। ट्यूसडे में है ये आठ से कितना हो गया, मान लो ए जो था तो आठ से ये चलो पंद्रह हो गया, ये ये जो बी था ये बीस से सॉरी पच्चीस से तीस हो गया, जो सी था तो ये दस से बीस हो गया, और ये जो डी था ये एक से दस हो गया, और ई था ये पंद्रह से ये सॉरी दो से बीस हो गया, बीस हो गया। तो देखो कितना जोड़ो, बीस चालीस और चालीस तीस सत्तर, चालीस तीस सत्तर और दस अस्सी, अस्सी पाँच पचासी और नब्बे, मतलब ये क्या हुआ नब्बे, कितने अंक? तो कहा जाएगा भाई छियालीस से अगले दिन जो मार्केट है यानी जो एन एस ई है ये नब्बे अंक पे चढ़ाव के साथ बंद हुआ, नब्बे अंक पे क्या हुआ, बंद हुआ। तो देखो भाई ये क्या कि पूरे इसको यानी इसके ग्रोथ को ऊपर, ये जो पूरा सेंसेक्स है उसको ऊपर लेके गई, ठीक है। तो ये है ऊपर और ये नीचे कैसे जाता है, तो ये समझ के ये टॉप पचास कंपनी। तो ये जो टॉप पचास कंपनियां जो एन एस ई के अंतर्गत हैं तो इनको निफ्टी फिफ्टी कहा जाता है। अब बात आती है बी एस ई की। बी एस ई का प्रमुख सूचकांक क्या है? और भी सूचकांक है लेकिन प्रमुख सूचकांक है सेंसेक्स। सेंसेक्स में इसकी टॉप थर्टी कंपनियां जो लिस्टेड हैं उनका ऐसी उतार चढ़ाव तीस कंपनियों का उनके औसत परिवर्तन को मेजरमेंट किया जाता है। वो भी किसी कोई कंपनी का शेयर जो है मार्केट वैल्यू गिरती है तो शेयर गिरता है तो उसका जो रेटिंग है गिरती है, कोई कंपनी की शेयर बढ़ता है रेटिंग बढ़ती है, तो औसत परिवर्तन फ्लक्चुएट होता रहता है। तो ये टॉप तीस कंपनी। दूसरा चीज मैं बताने वाला हूं इंटरेस्टिंग, देखो एक कंपनी, ये जो टॉप पचास कंपनी है ये यहाँ पर भी ये टॉप जो थर्टी कंपनी है बी एस ई में, ये वही कंपनी है, ये वही कंपनी है। एक कंपनी कई स्टॉक एक्सचेंज में अपने आप को लिस्ट करवाती है। जो एक कंपनी होती है कई स्टॉक एक्सचेंज में अपने आप को लिस्ट करवाती है, जरूरी नहीं कि वो कि एक ही स्टॉक एक्सचेंज में अपने आप को लिस्ट करवाएगी, ठीक है। तो आपने सॉरी निफ्टी फिफ्टी और सेंसेक्स थर्टी को भी। चलो आगे देखो, अब शेयर बाजार का वर्गीकरण।
भाई शेयर बाजार को दो हिस्सों में क्लासिफाई किया जा सकता है, एक प्राइमरी मार्केट, दूसरा है सेकेंडरी मार्केट। देखो भाई प्राइमरी मार्केट देख लो पहले, प्राथमिक बाजार इसको कहते हैं, लिख देता हूं प्राथमिक बाजार और द्वितीयक बाजार। जब एक कंपनी स्टॉक एक्सचेंज के बिना किसी अन्य भूमिका, ध्यान से सुनना, कोई ए नाम की कंपनी है, बिना स्टॉक एक्सचेंज के किसी भूमिका के मतलब दूसरी भूमिका के साथ इच्छुक निवेशकों को सीधे तौर पे अपने शेयर बेचती है, तब वह प्राथमिक बाजार कहलाती है। मतलब कोई कंपनी अभी स्टॉक एक्सचेंज में किसी लिस्ट नहीं हुई है और सीधे तौर पे जो इच्छुक निवेशक है उनको अगर अपना शेयर बेचती है तो यह प्रा मतलब क्या कहा जाएगा, इसको प्राथमिक बाजार का मतलब प्राथमिक बाजार कहा जाएगा। प्राथमिक बाजार में शेयर बेचने के लिए कई उपकरणों का प्रयोग होता है, उनको भी मैं आपको तीन उपकरण होते हैं मुख्यतया, I P O initial public offer, दूसरा F P O F P O follow on public offer और तीसरा राइट इशू, राइट इशू। तो प्राथमिक बाजार, अगेन सुनना, जब एक कंपनी स्टॉक एक्सचेंज के बिना किसी भूमिका के, कोई स्टॉक एक्सचेंज पे स्टॉक एक्सचेंज की कोई भूमिका नहीं है, इच्छुक निवेशक जो है तो इच्छुक निवेशकों को अपना शेयर बेच के सीधे तौर पे पैसा प्राप्त करती है, वह प्राथमिक बाजार कहलाती है। प्राथमिक बाजार के उपकरणों के अंतर्गत जैसे मैंने बताया initial public offer, I P O, F P O और राइट इशू। ठीक है, तो चलो देखो पहले इसे भी डिटेल से, पहले I P O देख लेते हैं। I P O क्या है? Initial public offer. देखो ये I P O क्या है, जब एक कंपनी पहली बार अपने शेयर इच्छुक निवेशकों को शेयर बेचती है। दोबारा से सुनना, जब कोई एक कंपनी पहली बार वेरी फर्स्ट टाइम शेयर इच्छुक निवेशकों को बेचती है तब इसे कंपनी का I P O कहा जाता है, तब कंपनी कंपनी का I P O कहा जाता है। इसके लिए कंपनी सेबी से अनुमति प्राप्त करती है और अनुमति प्राप्त करने के लिए जिस आवेदन का प्रयोग होता है उसको ड्राफ्ट रेड हियरिंग प्रॉस्पेक्टस कहा जाता है। ड्राफ्ट रेड हियरिंग प्रॉस्पेक्टस मतलब कोई कंपनी है, ठीक है, कहाँ से वह इच्छुक निवेशकों को डायरेक्ट सीधे तौर पे शेयर बेचती है, तब इस कंपनी का वो I P O कहलाता है। और इसके लिए कंपनी जो है सेबी से अनुमति प्राप्त करके ही क्या कर सकती है, एक अनुमति प्राप्त करके ही कर सकती है। अनुमति प्राप्त करने के लिए जो एप्लीकेशन, जो आवेदन होता है जिसका प्रयोग किया जाता है उसको ड्राफ्ट रेड हियरिंग, Draft red herring prospectus कहते हैं। इस नाम को भारत ने अमेरिकी स्टॉक स्टॉक एक्सचेंज से अपनाया है। अमेरिका में ये जो ड्राफ्ट रेड हेरिंग प्रॉस्पेक्टस है ये वहां यूज किया जाता था, तो भारत ने हमने अमेरिका से अपनाया है। इसे इस नाम से इसलिए भी जाना जाता है क्योंकि इसका पहला जो पृष्ठ है, जो पहला आवेदन का, वो रेड रंग से यानी लाल कलर से मुद्रित होता है, लाल कलर से मुद्रित होता है। तो इस वजह से इसको ड्राफ्ट रेड हियरिंग प्रॉस्पेक्टस भी कहा जाता है। सेबी से अनुमति मिलने के बाद वह कंपनी अपने वित्तीय स्वास्थ्य और भविष्य की संभावनाओं के आकलन के लिए मर्चेंट बैंकिंग कंपनी या फिर इन्वेस्टमेंट जो बैंकिंग कंपनियों से मदद लेती है। और इसी के आधार पर यह तय किया जाता है कि जो शेयरों के बेचने के क्रम में उनके मूल्य पर कितना प्रीमियम जोड़ा जा सकता है। इसके बाद कंपनी विज्ञापन जारी करती है और इच्छुक निवेशक सीधे अपने बैंक खाते से पैसे भेजते हैं और इस कंपनी के शेयर स्टॉक एक्सचेंज की बिना किसी भूमिका के सीधे उनके डीमेट खाते में भेजे जाते हैं। डीमेट खाता एक प्रकार का इलेक्ट्रॉनिक खाता है जिसमें कंपनियों के शेयर इलेक्ट्रॉनिक तौर से जमा रखे जाते हैं, इलेक्ट्रॉनिक रूप से जमा रखे जाते हैं। इच्छुक निवेशकों को शेयरों की जो बिक्री के बाद एक तिथि तय की जाती है और जिस दिन उन शेयरों की खरीद बिक्री स्टॉक एक्सचेंज पे आरंभ होती है, इस दिन वह कंपनी स्टॉक एक्सचेंज पर लिस्टेड हो जाती है, सूचीबद्ध हो जाती है। इसी को लिस्टिंग कहते हैं। इसी को क्या कहते हैं भाई? लिस्टिंग कहते हैं। वे शेयर जो आम निवेशकों के पास चले जाते हैं, इनकी खरीद बिक्री स्टॉक एक्सचेंज पे ही पॉसिबल है, तो उनको फ्री फ्लोट शेयर भी कहते हैं, फ्री फ्लोट शेयर। और यह I P O के तहत शेयरों की मांग और आपूर्ति, अगर मान लो ये जो इनिशियल पब्लिक ऑफर है इसकी मांग आपूर्ति से अधिक हो जाए, तब ऐसी स्थिति में एक कंपनी जारी किए गए शेयरों को पंद्रह प्रतिशत अधिक अतिरिक्त शेयर जारी कर सकती है। इसे ग्री इसको क्या कहते हैं? इसको ग्रीन शू ऑप्शन कहते हैं, इसको ग्रीन शू ऑप्शन। इसे ऐसा नाम इसलिए दिया जाता है क्योंकि इस विकल्प का प्रयोग सबसे पहले ब्रिटिश जूता निर्माण वाली एक कंपनी जो थी ग्रीन शू ने किया था, इस वजह से इसको नाम ग्रीन शू दिया। इस पूरी प्रक्रिया के प्रबंधन में इन्वेस्टमेंट कंपनियों में से जो किसी एक को जिम्मेदारी सौंपी जाती है, मर्चेंट कंपनी या फिर इन्वेस्टमेंट कंपनी, और यदि शेयरों की मांग I P O के माध्यम से उसकी आपूर्ति से कम रह जाए तब बचे हुए शेयरों की खरीदारी जो उस रिस्पॉन्सिबिलिटी ली है जो company merchant banking merchant banking company या जो है मीडिएटर कंपनी, तो वह खरीदेगी। और इस प्रक्रिया को अंडरराइटिंग ऑफ शेयर कहते हैं। इस प्रक्रिया को अंडरराइटिंग ऑफ शेयर कहते हैं। और उस मर्चेंट बैंकिंग कंपनी को इस पूरी प्रक्रिया में एक लीड मैनेजर या लीड बैंक या अग्रणी बैंक की भूमिका में होता है। भारत में अब तक जो I P O के माध्यम से सबसे अधिक सबसे ज्यादा धनराशि कोल इंडिया लिमिटेड ने प्राप्त की थी और विश्व में जो अब तक की जो सबसे बड़ी जो I P O मतलब I P O के माध्यम से पैसा प्राप्त किया था वो सऊदी की अरामको थी, सऊदी की अरामको। तो ये आपने देखा कि भाई जो प्राथमिक बाजार के अंतर्गत हमने जो पहला उपकरण देखा कि भाई जो इनिशियल पब्लिक ऑफर है इसका प्रयोग कैसे होता है और किन किन चीजों का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा। अगेन मैं बोल रहा हूँ इसमें ना ये तो समझो कि ये सोना है, अगर किसी को बढ़िया कंपनी का I P O मिल जाता है तो ये सोना है। ठीक है, आ, इसमें इतना फायदा होता है, लोग ना मतलब सोचते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा कुछ लोग ना नई कंपनी मतलब I P O में कि ये ज़्यादा से ज़्यादा कितना I P O मिल जाए, बढ़िया कंपनियों का कितना I P O मिल जाए, क्योंकि अगले दो चार दिन में इसी की कीमत जस्ट दुगना तिगुना हो जाती है I P O की। ठीक है, तो आपने ये देखा कि भाई इनिशियल पब्लिक ऑफर क्या है, I P O क्या है, समझ गए आसानी से। उम्मीद करता हूँ यहाँ तक किसी भी बच्चा लोग को कोई डाउट नहीं होगा। तो ये देखा आपने। अगेन थोड़ा सा सुन लेना, इसको मैं समराइज कर देता हूं क्योंकि डाउट हो सकता है। देखो, जब कोई कंपनी है वो पहली बार अपने जो शेयर बेचना चाहती है तो इच्छुक निवेशकों को बेच देती है, तब इसे कंपनी का I P O कहते हैं, इनिशियल पब्लिक ऑफर कहते हैं। इसके लिए जो है सेबी से अनुमति प्राप्त करना जरूरी है, तो उसके लिए वहां पे अप्लाई करना होता है। जो अप्लाई करना होता है तो उस वो जो पत्र होता है वो रेड कलर का होता है, इसकी वजह से इसको ड्राफ्ट रेड हेरिंग प्रॉस्पेक्टस कहते हैं। और ये जो अवधारणा है, ये कॉन्सेप्ट हमने अमेरिका से अपनाया है। सेबी से जैसे ही अनुमति मिलने के बाद वह कंपनी जो वित्तीय स्वास्थ्य और भविष्य की संभावनाओं के आकलन के आकलन के लिए एक मर्चेंट बैंकिंग कंपनी या इन्वेस्टमेंट कंपनी का मदद लेता है, उसको हायर करता है। एक तरीके से ये समझो, मतलब एक मीडिएटर बिचौलिया को हायर करता है और कहता है कि भाई एक काम करो कि मैं ये अपने शेयर बेचना चाहती हूँ, ये सारा तुम्हें जिम्मेदारी ले लो और मुझे कोई मतलब नहीं है। अब ऐसा समझो कि मान लो कि जैसे कि आ, कोई ए नाम की कंपनी थी और बी नाम के जो आ, ये जो है मर्चेंट बैंकिंग कंपनी को सारी जिम्मेदारी दे दी। ए नाम के जो I P O आया तो I P O की मांग इतनी रही कि बहुत ज़्यादा, तो I P O हो गया कम, तो पंद्रह प्रतिशत ये अतिरिक्त बेच सकता है। पंद्रह प्रतिशत अगर ऐसा हुआ तो ये अतिरिक्त बेच सकता है और उसका जितना भी I P O उसने जारी किया है। लेकिन दूसरी बात यह है कि अगर मान लो नहीं बिका तो सारी जिम्मेदारी बी की रहेगी। अगर बिक गया तो इसमें से जो बी को जो कमीशन या जो भी है उसका सर्विस चार्ज उसको दिया जाएगा, क्योंकि ये मर्चेंट, ये एक तरीके से मैनेजिंग कंपनी है, मर्चेंट बैंकिंग कंपनी है, इसका काम मैनेज बेचना है। इसका काम क्या है भाई? इसका काम प्रॉपर बेचना है, ठीक है। तो ये इस वजह से आप देखोगे तो बी की सारी जिम्मेदारी। फॉर एग्जाम्पल नहीं, ऐसा हो सकता है कि मान लो I P O आया और कंपनी ठीक ठाक नहीं है, लोगों को प्रमोटर ठीक नहीं लगा, तो क्या कर दी, अगर प्रमोटर ठीक नहीं लगा तो बहुत सिंपल है, इस हालात में क्या कर सकती है भाई, ये जो आ, मतलब लोग नहीं लें, अवॉइड करने लगे, तो बचे शेयरों को इसे खरीदना पड़ेगा, ये जो मर्चेंट कंपनी है, और इसी को अंडरराइटिंग कहते हैं। क्या कहते हैं? Underwriting of share. अब जब ये सब कुछ हो गया तो इसका जो जिनके पास शेयर है वो अपनी खरीद, मतलब अब वो अगर मान लो किसी दिन किसी को बेचना चाहते हैं तो ये कंपनी मतलब कोशिश करेगी कि अपने आप को लिस्ट करवाए शेयर मार्केट में। जब ये कंपनी अपने आप को शेयर मार्केट में लिस्ट करवाती है, इसको लिस्टिंग कहते हैं। और ये खरीद बिक्री की प्रक्रिया में ये संभव हो पाता है कि ऐसी पॉसिबिलिटीज बन जाती है, तो ये संभव होता है, पॉसिबिलिटी बनती है कि मान लो जो शेयर हैं आ, ना कोई खरीद पाए तो इसकी ही बी की ही जिम्मेदारी होगी, ठीक है। अब देखो ये जो शेयर है इनको free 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 float share भी कहते हैं। क्यों? क्योंकि इनमें से आपने देखा कि किसी भी प्रकार से आ, इस पे से कोई मतलब वैसा नहीं था, ये फ्री फ्लोट थे, इस पे कोई रेगु, रेगुलेट हो रहा था लेकिन वैसा नहीं था, ठीक है। तो वे शेयर जो आम निवेशकों के पास चले जाते हैं और इनकी खरीद बिक्री स्टॉक एक्सचेंज पर संभव हो जाती है, तब इनको फ्री फ्लोट शेयर कहते हैं, उन्हें फ्री फ्लोट शेयर कहते हैं। और यदि I P O के तहत जो शेयरों की आपूर्ति जो मैंने आपको बताया, ठीक है, तो ये आप सारा ध्यान रखिएगा। तो ये रहा आपका शेयर बाजार, उसका क्लासिफिकेशन के अंतर्गत I P O. हम एफ पी ओ भी कल देखते हैं, ठीक है। तो thank you, आज की क्लास इतना ही, ठीक है। कल हम एफ पी ओ जो फॉलो ऑन पब्लिक ऑफर है, राइट इशू, और इसके आगे हम बढ़ते चलेंगे। फिर हम सेकेंडरी मार्केट में आ जाएंगे, फिर सेकेंडरी मार्केट के अंतर्गत सोशल स्टॉक एक्सचेंज और एक्सेट्रा जो चीज़ें हैं, और शेयर बाजार से जो कुछ संबंधित शब्दावलियां हैं, जैसे कि बाजारी पूंजीकरण जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है, ब्लू चिप कंपनी है, खूब सुना होगा, क्वेश्चन पूछा गया है, बुल्स एंड बियर्स है, मंदड़िया और तेजड़िया है, स्टैग एक होता है टर्मिनोलॉजी, एक ट्रेडिंग यानी इनसाइडर ट्रेडिंग जो भेदिया कारोबारी कहते हैं आप, सर्कुलर ट्रेडर ट्रेडर भी होता है, हॉस्टाइल हॉस्टाइल बिडिंग होती है, ये सारी चीज़ें, एक रोलिंग सेटलमेंट होता है, बीटा वैल्यू होती है, और इसके साथ साथ हम ना एम्प्लॉयज स्टॉक ऑनरशिप प्लान, ठीक है, ई एस ओ पी, इसको भी हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो thank you, इतना ही आज का क्लास, ठीक है, फिर हम कल मिलते हैं, ठीक है। जय भारत, जय हिंद।